नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ हर्शिता फ्रताप सीग्ग बिहार के जिप्टिस सी एम तिजिस्वी यादफ पर बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री जीतनराम मांजी ने निशाना सादा है जीतनराम मांजी ने तिजिस्वी यादफ को एक ऐसा पहलवान बताया है जो हर बार हार जाता है और कहता है कि अपके बार आओ इस बार पटक देंगे पुर्व सी एम जीतनराम मांजी ने 36 गर राजस्थान, MP, तिलांगाना और मिजोराम के विधान सवा चुनाव में बीजिपी की हार होने के तिजिस्वी के दावे पर तंच कसा है बिहार के पुर्व सी एम जीतनराम मांजी ने कहा कि हर पहलवान अक्सर अखाड़ा में यही कहता है कि अपकी बार आओ पटक देंगे तिजिस्वी और विपक्षी एक्ता को लेकर बने आइंडी या ये गड़ बंधन को घेरते हुए मांजी ने कहा कि चले थे चौबे बनने की भारत के प्रधान मंत्री बनेंगे सभी दल के एक होकर बीजेटी का सामना करेंगे लेकिन आज स्थिती क्या है ताश के पत्ते की तरह सब बिखर गए है जीतनराम मांजी ने कहा कि अपने कारेकरताओं का मन बहलाने के लिए तेजस्वी कुछ भी बोल देते हैं इसका बहुत मायने नहीं है उन्होंने कहा कि 36 गड मिजोराम समेत पांच राजियों में नरेंद्र मोदी की सरकार बनेगी उनकी लोग प्रियता है उनका कोई विकल्प नहीं है भारत की कडोडो जनता सब समच चुकी है जीतनराम मांजी ने दुरगा पूजा की बधाई रेती हुए कहा कि नवरात्र में कन्या पूजन की परंपरा रही है उन्होंने कहा कि अगर समाज में महिलाओं को सम्मान देना है तो बेटियों को अच्छी सिक्षा देनी होगी मांजी ने अपने बारे में कहा कि जब हम CM बने थे तो कहा था कि सभी जाती धर्म के लोगों के लिए पहली कक्षा से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक की सिक्षा फ्री की जानी चाहिए आज दुर्भाग है कि वह सिस्टम लागू नहीं हुआ पैसे वाले तो पैसे से डिग्री ले लेते हैं इसलिए कहा कि करने आप पूजन से नहीं बलकि इसके लिए सरकार को आगे बढ़ना चाहिए पुर्व सियम जीतनराम मांजी ने तेजस्वी यादव पर तंज कसते हुए कहा कि तेजस्वी यादव ऐसे पहलवान हैं जो हर बार हाड जाते हैं और फिर से जीतने का दावा करते हैं पाच राजियों में हो रहे चुनाव को लेकर जीतनराम मांजी ने ये तंज कसा है और साफतोर पर कहा है कि नरेंद्र मोदी के सामने कोई भी नहीं टिक सकता नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं है और इन पाच राजियों में भी नरेंद्र मोदी की ही सरकार बनेगी और वहीं दूसरी ओर तंच कस्तिवे कहा कि तेजस्री यादर अपने समर्थकों और कारिकरताओं को खुश करने के लिए कुछ भी बोल देते हैं क्या कुछ शिप कहते नजर आये जीतनराम मांजे कि हमने आपको विस्तार से इस रेपोर्ट में बताया फिलाल इस खबर में इतना ही आप आगे की खबरों के लिए देखते रहें इस री पोस्ट लाई इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद